गुड आफ्टरनून बच्चों, welcome to online classes of R L academy. बच्चों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है। आज की वीडियो में अपन एक लेटर को समझने वाले हैं। वैसे Letter Writing मैं आपको पहले करवा चुका हूँ और आज का जो लेटर जो रहने वाला है वो आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लेटर जो अपन कर रहे हैं वो एक करंट इश्यू पे है। करंट इश्यू क्या हो सकता है इस समय आप सब उससे भली भांति परिचित है कि पिछले पाँच छः महीने से कोविड नाइन्टीन है वो चल रहा है और कोविड नाइन्टीन के कारण देश भर की जो स्कूल्स है वो बंद है और अब गवर्नमेंट है वो ये डिसीज़न ले रही है कि अगले कुछ दिनों में स्कूल्स है उसको यानी कि ओपन किया जाए, रीओपन किया जाए। तो अब हम क्या करेंगे, बी एस ई आर का जो सेक्रेटरी है उससे एक रिक्वेस्ट लेटर लिखेंगे कि वर्किंग डेज जो है करंट सेशन 2020-21 के वो बहुत ही कम रहे हैं। किसके कारण, यानी ड्यू टू कोविड नाइन्टीन के कारण कम दिन बचे हैं। तो हम उससे रिक्वेस्ट करेंगे या तो आप सिलेबस को रिड्यूस करें या आप टाइम लिमिट को एक्सटेंड करें। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण यानी कि रहने वाला है ये लेटर। तो बच्चों देखिए, पहले मैं आपको लेटर करवा चुका हूँ, ज़्यादा आपको बताने की समझाने की ज़रूरत नहीं है। अपन एक क्वेश्चन पढ़ते हैं और उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लेटर लिखेंगे। जैसे क्वेश्चन है, इमेजिन that, कल्पना कीजिए, यू आर अखिलेश, आप कौन हो, अखिलेश हो, living at Sangam colony Jhunjhunu, और आप कहाँ रह रहे हो, संगम कॉलोनी झुंझुनू रह रहे हो। आपको क्या करना है, राइट ए लेटर, एक पत्र लिखना है। किसको पत्र लिखना है, to the secretary of board of secondary education Rajasthan को, यानी बी एस ई आर के सेक्रेटरी को आपको लेटर लिखना है। और रिक्वेस्टिंग, और उससे रिक्वेस्ट करते हुए लिखना है ToReducethesyllabus, कि आप सिलेबस को रिड्यूस करें, कम करें। ड्यू टू किसके कारण, the less number of working days, यानी कि less number of working days, जो वर्किंग डेज है वो कम बचे हैं रिमेनिंग, यानी कि बचे हैं इन द करंट सेशन 2020-21, कि करंट सेशन जो वर्तमान सत्र है 2020-21 का, इसका यानी कि वर्किंग डेज यानी कि बहुत ही कम बच्चे हैं। तो हम उससे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सिलेबस को रिड्यूस करें या टाइम लिमिट को आप क्या करें, एक्सटेंड करें। अपने आप को क्या मानना है, अखिलेश मानना है और आपका एड्रेस ये है। ठीक है बच्चों, समझ आ गया होगा क्वेश्चन। आप नोट कर लीजिए ये क्वेश्चन आप अपनी कॉपी के अंदर, अगर आपने अभी तक नोट नहीं किया है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको प्री बोर्ड में दे चुका हूँ। तो कई स्टूडेंट्स थे, उन्होंने रिक्वेस्ट की कि सर ये लेटर है वो आप हमें ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से यानी कि करवाए, तो उसकी रिक्वेस्ट पे ये लेटर मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो बच्चों सबसे पहले ध्यान रखना है, लेटर सात नंबर का यानी कि आपके एग्जाम में आएगा। वैसे सारी चीज़ें आपको बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लेटर अपन इससे पहले कर चुके हैं।
17 लेटर यानी कि कर चुके हैं, जो सारे के सारे मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर यानी कि अवेलेबल है। जिन स्टूडेंट्स ने यानी कि नहीं लिखे हैं वो उन लेटर को यानी कि लिख ले। तो देखिए, सबसे पहले आप नया पेज लीजिए और सबसे पहले आप क्या लिखोगे, ऊपर आप टाइटल डाल दीजिए इस तरह से Letter Writing, ठीक है। उसके बाद आप क्या कीजिए, उसके बाद आप सेंडर्स एड्रेस, जो लेटर लिख रहा है उसका एड्रेस, कि आप कौन हो, अखिलेश हो, और आपका एड्रेस क्या है, संगम कॉलोनी झुंझुनू। तो आप अपना एड्रेस क्या लिखोगे, H sixty two Sangam colony Jhunjhunu. उसके बाद आप क्या कर दीजिए, राइटिंग डेट, जिस तारीख को आप लेटर लिख रहे हो वो तारीख लिख दीजिए। जैसे 28 सितंबर 2020 को लिखा जा रहा है तो 28 सितंबर 2020। तो ये सेंडर्स एड्रेस पहले ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको करवा चुका हूँ। उसके बाद आप एक लाइन छोड़ दीजिए और किसको लिखना है देखिए, आपको लिखना है letter to secretary of B S E R Ajmer को। तो the secretary B S E R या board of secondary education Rajasthan Ajmer. तो ये तो हो गया क्या, सेंडर्स एड्रेस, राइटिंग डेट, और ये हो गया रिसीवर्स एड्रेस, ठीक है बच्चों। तो इतने में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब लिखिए डियर सर लिख दीजिए या रिस्पेक्टेड सर लिख दीजिए, ठीक है, सैल्यूटेशन कर दीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए, एक लाइन छोड़िए और सब्जेक्ट लिख दीजिए। सब्जेक्ट क्या है, टू रिड्यूस, टू रिड्यूस कम कीजिए द syllabus को इन द करंट सेशन 2020-21। कहने का मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स को मैंने प्री बोर्ड में देखा, उन्होंने इतना लिख दिया टू रिड्यूस द syllabus. ज़्यादा बेटर आपके हालांकि सही है, लेकिन ज़्यादा बेटर क्या रहेगा कि आप जो सिलेबस रिड्यूस करवा रहे हो वो करंट सेशन 2020-21 के लिए करवा रहे हो और के लिए नहीं करवा रहे हो। तो आप इस तरह से क्या करोगे, सब्जेक्ट लिख दोगे। सब्जेक्ट अब देखो कई स्टूडेंट्स की यानी कि बार बार यानी कि लेटर करते हैं, हर बार मुझसे पूछते हैं कि सर ये रिस्पेक्टेड सर बाद में नहीं आएगा क्या? हाँ, बाद में भी आ सकता है और आप पहले भी लिख सकते हो दोनों, लेकिन ये जो पैटर्न है ये नया पैटर्न है। आप पहले रिस्पेक्टेड सर या डियर सर लिख दीजिए, अगर पहले नहीं लिखते हो तो बाद में लिखोगे तो भी आपका सही होगा, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, एक लाइन छोड़िए और इस तरह से आप लिख दीजिए कि आई अखिलेश, आप अपने आप को क्या मानना है, अखिलेश। आई के बाद कोमा लगाइए कि मैं कौन, अखिलेश, और अखिलेश कौन, a student of twelfth class, कि ट्वेल्थ क्लास का स्टूडेंट। वुड लाइक, चाहूँगा, to draw your kind attention, कि मैं आपके अटेंशन को ड्रा करना चाहूँगा, खींचना चाहूँगा, to the above mentioned subject, कि ऊपर जो मैंने ये सब्जेक्ट मेंशन किया गया है, उल्लेख किया है, उसकी तरफ मैं आपका ध्यान ड्रा करना चाहूँगा। ठीक है बच्चों, आप इस तरह से एड्रेसिंग वाली या स्टार्टिंग लाइन लिख सकते हो। तो उसके बाद आप क्या कीजिए, यानी कि पैराग्राफ चेंज करके कि ड्यू टू कोविड नाइन्टीन या ड्यू टू कोरोना वायरस, कि कोरोना वायरस के कारण या कोविड नाइन्टीन के कारण स्कूल्स हैव बीन क्लोज्ड, कि स्कूल्स है वो बंद है फॉर कितने महीने से, फिफ्थ टू सिक्स मंथ्स, यानी पाँच से छः महीने के लिए। और इट हैज़ अफेक्टेड, और इसने प्रभावित किया है द स्टडीज ऑफ स्टूडेंट्स, यानी स्टूडेंट की पढ़ाई को प्रभावित किया है। किसने, कि कोविड नाइन्टीन के कारण स्कूल्स यानी कि पाँच छः महीने के लिए बंद है, और इससे यानी कि इसने किसको प्रभावित किया है, स्टूडेंट की स्टडी को, वेरी बैडली, बहुत ही बुरी तरीके से। ठीक है, अब आगे आप क्या लिखोगे कि थ्रू ऑनलाइन क्लासेज, कि ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से। अब देखो गवर्नमेंट है वो भी यानी कि क्या कर रही है कि आप ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से क्या कर सकते हो, बच्चों को पढ़ा सकते हो। और बहुत सारे यानी कि स्कूल्स है वो ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से बच्चों को पढ़ा रहे हैं। और ख़ास तौर से यानी कि अपना जो रामलाल शिक्षण संस्थान है वो पिछले पाँच छः महीने से रेगुलर यानी कि ऑनलाइन क्लासेज है वो करवा रहा है। तो फिर भी अपन लेटर लिखेंगे तो क्या लिख देंगे, लेकिन बहुत सारे यानी कि अपने स्कूल में तो यानी कि अपने ये मान के चलिए कि सिलेबस यानी कम ना हो तो भी यानी कि चलेगा, लेकिन मोस्टली जो स्टूडेंट्स है उनके यानी कि स्कूल के अंदर ऑनलाइन क्लासेज वगैरह नहीं है, तो वो किस तरह से लिख सकते हैं। देखिए कि थ्रू ऑनलाइन क्लासेज, की ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से one fourth part of our whole syllabus, कि हमारे सिलेबस का वन फोर्थ पार्ट जो है, एक बटा चार जो भाग है हमारे पूरे सिलेबस का, इज कवर्ड, वो ही कवर हुआ है। Rest is remaining as it is, और बाकी बचा हुआ है जैसे था वैसे के वैसे। कि ऑनलाइन क्लासेज चल रही है लेकिन उनमें वन फोर्थ पार्ट है हमारे सिलेबस का, वो ही कवर हुआ है, बाकी क्या है एज इट इज़ बची हुई है। एंड नाउ, और अब due to less number of working days, अब क्या है due to less number of working days, कि वर्किंग डेज है वो अब कम होने के कारण वी आर नॉट एबल, कि हम एबल नहीं है टू कंप्लीट, कंप्लीट करने में and cover our whole syllabus, हमारे पूरे सिलेबस को कवर करने में हमें एबल नहीं है। सो, इसलिए it is a humble request, ये क्या है, एक विनम्र रिक्वेस्ट है, टू रिक्वेस्ट या आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, टू एक्सटेंड, कि आप एक्सटेंड करें, बढ़ाए द टाइम लिमिट, या तो आप टाइम लिमिट को बढ़ाए ऑफ द सेशन इस सत्र का, या रिड्यूस द सिलेबस, या आप सिलेबस को कम कीजिए इन द करंट सेशन 2020-21, यानी कि 2020-21 का जो करंट सेशन है इसका या तो सिलेबस को आप रिड्यूस कीजिए या आप क्या कीजिए टाइम लिमिट को एक्सटेंड कर दीजिए अगर आप सिलेबस क्या नहीं करते हो, कम नहीं करते हो। तो इस तरह से बच्चों उम्मीद करता हूँ कि ये पैराग्राफ आपको समझ आ गया होगा, लेटर भी आपको समझ आ रहा होगा। और उसके बाद आप क्या लिखोगे कि आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ या करती हूँ कि you will look into the matter, कि आप मैटर पे ध्यान दोगे इमीडिएटली, तुरंत, एंड टेक राइट डिसीजन, और एक राइट डिसीजन लोगे। थैंकिंग यू योर्स फेथफुली। और यहाँ लेटर लिखने वाला कौन है? अखिलेश। तो वह अखिलेश क्या कर सकता है, अपना यहाँ पे नाम दे देगा। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेटर बहुत अच्छी तरह से यानी कि समझ आ गया होगा। और फिर भी अगर किसी तरह की समस्या है तो आप मुझसे यानी कि अपनी समस्या को बताएं और मुझसे उसका समाधान यानी कि करवा सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में सब्सक्राइब शेयर्स करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.